ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9. समय हो गया है आपके पसंदीदा कार्यक्रम Money Central का। दिन की सबसे जरूरी, सबसे बड़ी खबरों के साथ विश्लेषण के लिए हम तैयार हैं। मेरे साथ विश्लेषण के लिए Money9 के एडिटर Anshuman tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू की जाए, खबरों का विश्लेषण शुरू किया जाए, उससे पहले आपको बता दें कि आज हमारी टीम ने कौन सी खबरें चुनी हैं जिन पर चर्चा होगी, क्योंकि आ, Money Central दो दिन बाद होता है, सैटरडे संडे की भी खबरें होती हैं, मंडे की भी खबरें होती हैं, तो आज का बुलेटिन थोड़ा बड़ा है, खबरें थोड़ी ज़्यादा हैं, एक दर्जन से ज़्यादा ऐसी खबरें हैं जिन पर आज हम चर्चा करेंगे, जिन पर हम आज बात करेंगे। दो दिन की सबसे बड़ी खबरें होंगी। खबरें कौन सी है देखिए ये ऑन the show. शुरुआत Monsoon की खबर के साथ। बिगड़ैल Monsoon दालों पर पड़ेगा भारी। दालों की महंगाई आपको समझ आने लगी होगी राशन के बिल में, लेकिन आगे कितनी दिक्कत ये बढ़ सकती है, क्यों बढ़ सकती है, ये जानेंगे, समझेंगे। कंपनियों को मिला GST विभाग से नोटिस, अब क्यों नोटिस आ गया, क्या नई GST की वसूली की जाएगी सरकार की ओर से, ये जानेंगे। G20 परेशान नहीं मान रहा चीन, किस बात पर नहीं मान रहा ये जानेंगे। निर्यात की इतनी बुरी हालत क्यों, निर्यात लगातार टूट रहा है लेकिन अब ये कई वर्षों के निचले स्तर पर पहुंच गया। इतनी तेज गिरावट बीते कई वर्षों में नहीं देखी गई जितनी इस बार देखी गई। निर्यात की इतनी बुरी स्थिति क्यों हो गई, आयात का हाल क्या है, इनको संभालने के लिए सरकार क्या कर रही है, ये सब जानेंगे। क्रेडिट कार्ड का बाजार गुलजार या बेजार, ये बड़ी पहेली है। ये दिन की सबसे बड़ी खबर में आज हम इस पहेली को सुलझाएंगे कि क्रेडिट कार्ड के बाजार में एक तरफ तस्वीर बड़ी गुलजार दिख रही है, लेकिन ये दूसरी तरफ बाजार बड़ा बेजार दिख रहा है। क्या है इसके बीच का माजरा, क्या है ये उलझन, ये समझेंगे दिन की सबसे बड़ी खबर में। और दिन की दूसरी सबसे बड़ी खबर होगी, रूस फिर से बढ़ा सकता है दुनिया की मुसीबत। रूस ने पहले भी ukraine से युद्ध कर कर दुनिया की मुसीबत बढ़ाई थी, अब वो फिर मुसीबत बढ़ा सकता है। अब रूस क्या करने जा रहा है, क्या वो माजरा है, क्या उसका असर होगा भारत पर, पूरी दुनिया पर, ये जानेंगे आज दिन की सबसे बड़ी दूसरी खबर में। होंगे कुछ झटपट खबरें भी, लेकिन शुरुआत Monsoon के साथ। देश के अधिकांश हिस्सों में एक ओर जहां भारी बारिश हो रही है, वहीं दूसरी तरफ कुछ राज्य ऐसे हैं जहां अभी भी Monsoon कमजोर है। जी हां, बिहार में, झारखंड में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, कर्नाटक और केरल में अभी भी बरसात कम देखने को मिल रही है। अब इसका असर क्या है? असर यह है कि तुअर उत्पादक राज्यों में बरसात कम होने की वजह से बुआई घट गई है और जिससे तुअर की कीमतों में इजाफा हुआ है, बढ़त देखने को मिली है। एक साल में तुअर की कीमतों में बत्तीस फीसद से ज्यादा की बढ़ोतरी हो गई है, यानी कि पिछले साल अगर सौ रुपए किलो अरहर की दाल बिक रही तो अब एक सौ बत्तीस रुपए किलो बिकने लगी है। एक असर और हुआ पहाड़ों पर। पहाड़ों में भारी बरसात की वजह से होटल और ट्रैवल बिजनेस को काफी नुकसान हुआ है। भाई लोग नहीं जा रहे हैं, टीवी पर तस्वीरें देख रहे हैं कि पुल बहे जा रहे हैं, बसें बही जा रही हैं, गाड़ियां बही जा रही हैं, तो वो उन जगहों का रुख कर रहे हैं जहां पर ऐसी आपदा नहीं है। सर, दालें समझनी जरूरी है क्योंकि बात थाली की है। दालों के लिहाज से ये बिगड़ैल Monsoon कैसा है?
शुभम, दाल भारत की अर्थव्यवस्था में इस साल सबसे बड़ी चुनौती, कृषि अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ी चुनौती बनने वाले हैं और दालों को पर Monsoon का स्वभाव बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल चैलेंज बनकर सामने आया है। पहले आप एक कीमतों की दृष्टि से देखें तो जनवरी से अभी तक 27 परसेंट दालों के भाव बढ़ चुके हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात देखें कि 14 जुलाई तक का आंकड़ा हमारे पास है, उसके हिसाब से भारत भारत में जो दालों की खेती है वो पिछले साल से तैंतालीस फीसदी, सोइंग तैंतालीस फीसदी कम है। और दूसरा ये कि Monsoon की का जो इस बार का का बदलाव था, जो परिवर्तन था, उसने दाल की पूरी अर्थव्यवस्था को एक लगभग हिला दिया या तोड़ दिया है। क्रिसिल की एक ताजी रिपोर्ट भी आई, वो ये कह रही है कि अगले सात से आठ महीनों तक दाल की कीमतों में तेजी बनी रहेगी और अभी पीक आना बाकी है। ऐसा इसलिए हुआ कि Monsoon की शुरुआत कमजोर रही, जिन इलाकों में दाल की बुवाई होनी थी वहाँ पर्याप्त बारिश नहीं हुई, इसलिए वहाँ दाल की बुवाई पिछड़ गई। जिन राज्यों के नाम आपको शुभम ने आप बताए जहाँ अभी भी पानी नहीं बरसा है। दूसरी चीज़, जिन इलाकों में दाल दाल की बुवाई हो चुकी थी वहाँ अतिवृष्टि हुई, वहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हुई और इसके बाढ़ के कारण फसल तैयार नहीं हो पाई। दोनों तरफ से दाल की कीम की इस आपूर्ति को लेकर संकट है। सरकार की आयात की कोशिशें सफल नहीं हुई, स्टॉक सीमा लगाने की कोशिशें सफल नहीं हुई, बाजार में में दखल देने की, स्टॉक से बाजार में इंटरवेंशन करके भी कीमतें थामने की कोशिशें सफल नहीं हुई और इसलिए इस बार खाद्य अर्थव्यवस्था में दाल सबसे कमजोर पहलू बनकर सामने आया है। और ऐसा लग रहा है कि जो अभी Monsoon की स्थिति दिखाई दे रही है, बाढ़ की परिस्थिति दिखाई दे रही है, उससे अगले तीन से चार महीनों में, पाँच महीनों महीनों तक दाल की महंगाई आगे रह सकती है। और चूंकि दाल की आपूर्ति के स्रोत दुनिया में कम हैं, दुनिया के कम ऐसे देश हैं जहां से भारत दाल का आयात कर सकता है, इसलिए ये दबाव और ज़्यादा दिखाई देगा और ये सब ये भारत की खुदरा महंगाई महंगाई को आने वाले समय में कई तरह से प्रभावित करेगा।
गेहूं पहले से महंगा है, चावल लगातार महंगा हो रहा है, दालों पर मुसीबत बनती दिख रही है, सब्जियां पहले से महंगी हैं और महंगी हो चल रही हैं, लगातार उनमें कीमतें बढ़ रही हैं। तो आपका जो पूरा थाली का अर्थशास्त्र है, थाली की महंगाई है, वो लगातार बढ़ रही है। आपको याद होगा Money Central में हमने आपको क्रिसिल के थाली इंडेक्स के बारे में भी बताया था, जिसमें कहा गया था वेज और नॉन वेज दोनों थालियां महंगी हो रही हैं, ये थाली आगे भी महंगी होती रहेगी, ऐसी आशंका गहरी है। अगली खबर, देश के कुछ कॉर्पोरेट हाउस और मल्टीनेशनल कंपनियों को GST विभाग की ओर से नोटिस भेजे गए हैं। क्यों भेजे गए हैं? इस नोटिस के जरिए उनसे टैक्स की मांग की गई है। ये कहा गया है कि आपने ये टैक्स नहीं चुकाया है जो आपको चुकाना चाहिए था, ये टैक्स अब चुकाइए। टैक्स वसूली की वजह उनकी ओर से दी गई bank guarantee. Sir, bank guarantee कौन सी है ये जिन पर GST की वसूली निकल रही है?
GST हर उस तरीके से, GST प्रशासन हर उस तरीके से टैक्स के नए विकल्प खोजने की कोशिश कर रहा है जिसके जरिए राजस्व संग्रह बढ़ाया जा सके और कंपनियों के लिए बड़ी चुनौती है। जो ताजी व्यवस्था है वो काफ़ी काफ़ी दिलचस्प है। कंपनियां इसमें खासतौर पर जो एफएमसीजी कंपनियां, इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियां और ऑटो कंपनियां हैं, इन्हें नोटिस भेजे गए हैं। कंपनियां अपनी किसी सब्सिडियरी को पैसा दिलाने के लिए बैंक से अपनी तरफ से गारंटी देती हैं, या दुनिया की कंपनी अपनी भारतीय शाखा को किसी तरीके के फिनांस के लिए एक बैंक में गारंटी देती है। GST विभाग ये मान रहा है कि एक किस्म की सर्विस है, एक किस्म का सर्विस प्रोविजन है जो एक कंपनी अपनी सब्सिडरी दूसरी कंपनी को दे रही है और इस पर उसे टैक्स देना चाहिए। अब आप ये सब देखने में सर्विस कॉम्प्लिकेटेड लगती है, पर बैंक गारंटीज बहुत बड़ी संख्या में है और बैंक गारंटीज का अमाउंट बहुत बड़ा है। चूँकि कंपनियों के भीतर कई सब्सिडरी कंपनियाँ होती हैं और एक बड़ी जो पेरेंट कंपनी होती है उसकी बैंक गारंटी और उसकी साख अच्छी होती है, उसके आधार पर वो बाकी कंपनियों को सपोर्ट करती है। इसलिए इस पूरी व्यवस्था में सबसे ज़्यादा परेशानी होने वाली है बहुराष्ट्रीय कंपनियों को, क्योंकि बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ पूरी दुनिया से अलग अलग फिनांस जुटाती हैं और अपनी सब्सिडरीज को फिनांस करती हैं बैंकों से। टैक्स अथॉरिटीज़ ने बैंक ने अब इन कंपनियों पर GST की बकायदारी निकाल दी है, GST की ड्यूज़ निकाल दिए हैं और उनकी जो लोकल यूनिट्स हैं, उनकी जो स्थानीय इकाइयाँ हैं, उनसे कहा गया है कि इसका भुगतान करें। ये कहा गया है कि बहुत सारी कंपनियाँ भारत में कॉरपोरेट गारंटीज़ पर किसी तरीके का सर्विस टैक्स नहीं दे रही हैं।
तो ये जो जो आपको GST कलेक्शन बढ़ता दिख रहा है उसके लिए कई मोर्चों पर तैयारियाँ चल रही हैं, प्रयास चल रहे हैं। भारत में काम कर रहे चैट जीपीटी और ब्रैड जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म को भारतीयों की उस व्यक्तिगत जानकारी के इस्तेमाल से रोका जाएगा जो पहले से सार्वजनिक है। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने जिस डेटा प्रोटेक्शन बिल को मंजूरी दी है उसमें इस तरीके का प्रावधान है। बिल्कुल संसद से मंजूरी मिलने के बाद ये कानून आ जाएगा। सर, क्या करना चाह रही है सरकार?
भारत भी अब उन देशों में शामिल हो गया है जो अपने देश के नागरिकों का का जो पर्सनलाइज्ड डेटा है उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के के, के प्रयोग में आने से रोक रहे हैं। शुरुआत इटली से हुई थी, हम लोग इस पर Economicom में बात भी करते रहे और अब दुनिया के कई देश इस व्यवस्था में शामिल हो रहे हैं जहां पर्सनलाइज्ड डेटा को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दायरे में जाने से रोका जाएगा। लेकिन इतना आसान नहीं होगा। सरकार ने नए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जो डेटा प्राइवेसी बिल है उसमें इसका प्रावधान किया है। इसके बाद शायद इस संदर्भ में गाइडलाइंस जारी की जाएंगी और जितने भी सरकारी विभाग हैं उन्हें अपने यहाँ इस तरीके के फायरवॉल और सिस्टम बनाने होंगे जिससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो नेटवर्क है या जो उनके क्रॉलर्स हैं वो पर्सनल डेटा को साथ में वहाँ से न ना निकाल सकें। दूसरी दूसरी बड़ी चुनौती इस मामले में ये आने वाली है कि बहुत सारा पर्सनल डेटा लोगों का, आ, भारत के लोगों का प्राइवेट कंपनियों के पास है, टेलीफोन कंपनियों के पास या ग्लोबल ट्रेडिंग कंपनियां और क्रेडिट कार्ड कंपनियों के पास भी। तो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की रोशनी में डेटा प्रोटेक्शन की चुनौती शुभम आज से दो साल से ज़्यादा ज़्यादा बड़ी हो गई। दो साल पहले डेटा प्रोटेक्शन की चुनौती इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं थी क्योंकि कंपनियों के पास डेटाबेस थे, आप उन्हें रोक सकते थे। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बाद ग्लोबल नेटवर्क में पर्सनल डेटा की रिस्क बढ़ रही है। पर सरकार इसकी कोशिश कर रही है कि भारत के पर्सन का लोगों का पर्सनल डेटा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के के हवाले ना हो।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से याद आया, आपको एक Economicom का जिक्र करते हैं। पहले एक Economicom हमने किया था, इतना खौफ क्यों है भाई, क्या बर्मा परमाणु बम से भी खतरनाक बन गया है कुछ? इसमें बात की थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के खतरों की, और देखिए उसी तरीके की एक तस्वीर सामने आई। इजराइल युद्ध के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल शुरू कर चुका है। इजराइल की सेना एयर स्ट्राइक के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर रही है। फायर फैक्ट्री नाम के एआई टूल का इस्तेमाल एयर स्ट्राइक के लिए किया जा रहा है। आप इस Economicom को दोबारा रिफर कर सकते हैं, इस Economicom को दोबारा देख सकते हैं। ये सिर्फ एक खतरा है जिसका प्रमाण सामने, जिसका उदाहरण सामने आया, लेकिन ऐसे और कौन से खतरे हैं जो एआई के रास्ते हम तक आ सकते हैं। ये Economicom आप जरूर देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है जहां जाकर आप इसको देख सकते हैं।
देश की सेमीकंडक्टर चिप डिजाइन कंपनियों को सहारा देने के लिए सरकार एक प्रस्ताव पर विचार कर रही है। क्या प्रस्ताव है? प्रस्ताव यह है कि डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के दूसरे, दूसरे चरण में एक नई व्यवस्था लागू की जाए। नई व्यवस्था में सरकार कंपनियों में हिस्सेदारी लेने पर विचार कर रही है। फिलहाल इस स्कीम का पहला चरण जारी है। सर, किस तरह से व्यवस्था लागू होगी?
सरकार चिप मैन्युफैक्चरिंग को लेकर थोड़ा सख्ते में है और दबाव में है। फॉक्सकॉन भारत से विड्रा हो गई, वेदांता के साथ उसकी बात नहीं बनी। पिछले दो तीन दो साल में काफ़ी कोशिश की गई कि भारत में चिप कंपनियों को लाया जाए, लेकिन कोई चिप कंपनी भारत में बड़े निवेश को भी तैयार नहीं हो रही है। इधर चिप मैन्युफैक्चरिंग को लेकर या सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग को लेकर दुनिया के देश अपनी नीतियों में तेज बदलाव कर रहे हैं। अमेरिका में काफ़ी बदलाव हुए हैं। अमेरिका में चीन के साथ व्यापार युद्ध के कारण अमेरिका ने में कानून लाया गया है। सेमीकंडक्टर फैसिलिटीज़ क्रिएट करने के लिए सरकार स्पेशल प्रोत्साहन दे रही है, जो अमेरिका में आमतौर पर कम दिए जाते हैं। इसके अलावा जो चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं उनसे अमेरिका की सरकार विशेष रूप से बात कर रही है। और अब ये माना जा रहा है कि सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग जो कि दुनिया की कुछ ही कंपनियों के पास उसकी क्षमता है, उसे लाने के लिए सरकारों को कुछ और आगे जाना होगा। इसमें केवल सामान्य इंसेंटिव दे देने से, पीएलआई दे देने से, ज़मीनें दे देने से, सुविधाएं दे देने से बात नहीं बनेगी। और इसलिए भारत सरकार अब खुद इन कंपनियों में हिस्सेदारी लेने की तैयारी कर रही है ताकि निवेश को की गारंटी दी जा चुकी जा सके। हम Money Central में आपको बता चुके हैं कि फॉक्सकॉन की भारत से वापस से निकल जाना या फॉक्सकॉन का वेदांता से निकल जाना भारत की चिप मैन्युफैक्चरिंग की तैयारियों के लिए बड़ा झटका था। और क्या सरकार को यह समझ में आया है कि उसे भी कंपनी में हिस्सेदारी लेनी पड़ेगी। तो अगर अगली स्कीम का में, में ऐसा आता है जो कि डिज़ाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स तैयार की गई है, तो ये पहली बार ऐसा होगा जब भारत किसी एक क्षेत्र में सरकार कंपनियों में कंपनी में हिस्सेदारी लेकर अपनी इक्विटी लेकर, यानी पब्लिक फंड से इक्विटी लेकर सेमीकंडक्टर चिप कंपनियों को प्रो, को प्रोत्साहन कर देगी। इस बात की तैयारी शुरू हुई है।
G20 देशों की भारत में चल रही बैठक के दौरान भारत की तरफ से इस तरह के प्रस्ताव पेश किया जा सकता है जिसके तहत मल्टीनेशनल कंपनियों से ज़्यादा टैक्स वसूलने की व्यवस्था हो। प्रस्ताव मंजूर हुआ तो मल्टीनेशनल कंपनियों को उन देशों को ज़्यादा टैक्स चुकाना होगा जहां से वो ज़्यादा कमाई करती हैं। इस संदर्भ में भारत ने विकसित देशों के संगठन OECD में कुछ सुझाव दिए थे और उन सुझावों पर सोमवार और मंगलवार की G20 प्रतिनिधियों की बैठक में चर्चा हो रही है। सर, ऐसा प्रस्ताव क्यों लाया जा रहा है?
G20 में कुछ बड़ा अनोखा और नया हो रहा है और अब G20 का मेजबान कुछ ऐसा प्रस्ताव लेकर आ रहा है जो G20 के बाकी बड़े देशों को पसंद नहीं आएगा। पहली चीज तो उस प्रस्ताव को समझें। भारत ने विकासशील देशों की तरफ से इस बात का प्रस्ताव रखा है कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां दुनिया के अलग अलग देशों में काम करती हैं उनके ऊपर एक विशेष किस्म का टैक्स लगाया जाए, एक किस्म का विदहोल्डिंग टैक्स होगा, यानी जो आप जो जो प्रपोजल है, है उस हिसाब से उन्हें उन देशों में और ज़्यादा टैक्स पे करने होंगे जहाँ के बाजार का वह इस्तेमाल करती हैं। ये एक तरीके का एक्सेस प्रॉफिट टैक्स होगा, यानी अगर वो ज़्यादा प्रॉफिट कमाती हैं किसी देश में में कंपनियां जो पेमेंट्स करती हैं वेंडर और एम्प्लॉयज़ को, और जो जो प्रॉफिट देश से बाहर ले जाती हैं उस पर उनको अतिरिक्त टैक्स देना चाहिए। अब ये प्रपोजल विकासशील देशों की तरफ से से आकर्षक है, क्योंकि एमएनसी कंपनियां इन देशों के बाजार का इस्तेमाल कर रही हैं और उन्होंने अपना उत्पाद बेच रही हैं। पर यहाँ एक पेंच है, पेंच ये है कि G-20 के दो सदस्य, दो तीन सदस्य इससे सहमत नहीं होंगे, खासतौर से ऑस्ट्रेलिया और जापान जैसे देश, क्योंकि पैरेलली पूरी दुनिया में एक और डील चल रही है 140 देशों के बीच में जो 2021 में आई थी। 2021 में अमेरिका की पहल पर कॉर्पोरेट टैक्स के रूल पूरी दुनिया में बदले गए थे और ये कहा गया था कि जो एमएनसीज के ऊपर एक टैक्स लगाया जाता है उसमें 15% से 25% का एक एक स्लैब टैक्स पूरी दुनिया में लगाया जाए लार्ज ग्लोबल फर्म्स पर, और 25% टैक्स एक्सेस प्रॉफिट पर लगाया जाए। ये डील अलग से चल रही है जिसके जिस पर बातचीत तो दुनिया के 140 देशों की भी चल रही। इस बीच भारत इस प्रस्ताव को लेकर अलग से एक टैक्स लगाने की बात को लेकर आ गया है। G-20 की बैठक में ये एक नई एंट्री है, एक नए तरीके के प्रस्ताव की एंट्री है। जो 140 देशों वाला प्रपोजल है ना शुभम, उसमें यह था कि जिन कंपनियों का एनुअल रेवेन्यू 200 बिलियन यूरो से ज़्यादा है, यानी 22 बिलियन डॉलर से ऊपर है, और जो एक्सेस प्रॉफिट कर रही हैं 10% की एनुअल ग्रोथ से ज़्यादा, यानी उनके प्रॉफिट साल के 10% से ज़्यादा बढ़ रहे हैं, उन पर 25% का सरचार्ज लगाया जाएगा जो एक्सेस प्रॉफिट के तौर पर वो अपने को पे करेंगे और वो 140 देशों के बीच बांटा जाएगा, सारे देशों के बीच बांटा जाएगा। ये प्रपोजल 2021 में चर्चा में आया था। इस बीच भारत ये चाहता है कि विकासशील देशों पर, विकासशील देशों में इन कंपनियों पर अलग से एक टैक्स लगाया जाए। G-20 की बैठक में शिखर सम्मेलन तक ये प्रस्ताव कहाँ पहुंचेगा, कितने लोग G-20 में इस पर राजी होंगे, देखना होगा। पर एक महत्वपूर्ण दिलचस्प बदलाव है।
महंगे कर्ज की वजह से डिफॉल्ट के कगार पर खड़े कई देशों को कर्ज की मार से बचाने के लिए G-20 देश जो प्रयास कर रहे हैं, उन प्रयासों को अभी तक चीन का समर्थन नहीं मिल रहा है। दुनिया भर के कई देशों को चीन ने अपनी शर्तों पर कर्ज दिया हुआ है और डिफॉल्ट के कगार पर ज़्यादातर वही देश हैं जिन्होंने चीन से ज़्यादा कर्ज उठाया हुआ है। ऐसे देशों में भारत के पड़ोसी श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश भी शामिल हैं। सर, चीन मान क्यों नहीं रहा है?
चीन को सहमत कराना बड़ा मुश्किल हो रहा है और भारत के लिए G-20 की सफलता को स्थापित करने के लिए तीसरी दुनिया के देशों के लिए डेट बेल आउट डील लाना या उनको कर्ज से उबारने की डील लाना अनिवार्य है, क्योंकि भारत को जब मेज़बानी मिली थी बाली में G-20 की, तो उस मेज़बानी का जो बेटन था उसमें ये उसके साथ ये ये जोड़ा गया था कि इस पूरे साल भर के दौरान भारत इसके के नेतृत्व में दुनिया के विकासशील देशों के लिए के लिए जो कर्ज में दबे हैं उनके लिए कर्ज रियायत का पैकेज लाया जाएगा। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक इसके लिए तैयार हैं, पर चीन दुनिया का सबसे बड़ा लेंडर है। चीन पिछले पाँच छः सालों में, सात सालों में दुनिया में सब में आईएमएफ से ज़्यादा कर्ज देने वाले देश के तौर पर उभरा है और उसको कर्ज की डील में शामिल किए बिना कोई डील सफल नहीं हो सकती। लेकिन चीन फिलहाल ना तो आईएमएफ से।
की शर्तों पर सहमत है, ना G-20 के साथ इस बात पर सहमत है, और इसलिए G-20 की पूरी कोशिश, कर्ज से रियायत देने की पूरी कोशिश मुश्किल में फंसती दिखाई दे रही। चीन का कहना है कि उसका कर्ज बायलैटरल कर्ज है और वो बायलैटरल लेवल पर इसे डील करेगा। अगर किस दुनिया के किसी देश को कर्ज में रियायत की ज़रूरत है तो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक उसे लोन दें। और ये पेचीदगी है। भारत की तमाम कोशिशों के बावजूद, तमाम कूटनीतिक पेशबंदी के बाद बावजूद इसे हासिल नहीं किया जा सका है। गांधीनगर की बैठक में इस बात के स्पष्ट रूप से संकेत मिले कि चीन को राजी करना मुश्किल हो रहा है और ऐसी स्थिति में G-20 के से जो से क्या बड़ा नतीजा निकलेगा, इसकी सफलता के तौर पर क्या सामने आएगा, इसे लेकर अब काफ़ी ऊहापोह और संशय बनने लगा है कि G-20 के का ये पूरा एक साल है, ये किस बड़ी सफलता के साथ सामने आएगा।
आप ये क्या जानना चाहते हैं कि चीन ने किन देशों को कर्ज दे रखा है, किन शर्तों पे कर्ज दे रखा है, क्यों आईएमएफ के और वर्ल्ड बैंक के होते हुए उनकी नाक के नीचे चीन इतना बड़ा सूदखोर बन गया, क्यों वो देश अब संकट में फंसे हैं, क्या उनके निकलने के रास्ते हैं, ये सब कुछ आपको हमने बताया था एक खास Economicom में। उस Economicom का भी जिक्र आज के इस शो में हम कर रहे हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप चाहें तो देख सकते हैं ये क्या कर दिया चीन ने, कैसे चीन के कर्ज जाल में फंस गई दुनिया और दुनिया के भी गरीब मुल्क इस जाल में फंस गए। ये पूरा विस्तार से आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं हमारे Economicom के खास एपिसोड में। आगे बढ़ते हैं। ग्लोबल मार्केट में मांग कमजोर पड़ने की वजह से जून तिमाही, जून के महीने में भारत से Export में 22% की गिरावट देखने को मिली है। 22% Export टूट गया है। इस दौरान सिर्फ बत्तीस दशमलव नौ सात अरब Dollar का Export हुआ है, जबकि पिछले साल जून में बयालीस दशमलव दो आठ अरब Dollar का Export हुआ था। हालाँकि जून में इंपोर्ट भी घटे हैं, 17% घटकर तिरपन दशमलव एक शून्य अरब Dollar रहे हैं। अप्रैल के दौरान व्यापार घाटा में कमी देखने को मिली है। सीधी सी बात है कि Export भी टूटा, इंपोर्ट भी टूटा, इसलिए व्यापार घाटा घटा है। सात दशमलव नौ फीसद घटकर ये सत्तावन अरब Dollar के करीब रहा है। सर, Export की इतनी बुरी स्थिति क्यों?
Export की स्थिति बेहद चिंताजनक है और सरकार के भीतर इसको लेकर काफ़ी काफ़ी दबाव भी है। हम विशेषज्ञों से और अधिकारियों से बात करने की कोशिश कर रहे थे। भारत के निर्यात में इतनी तेज गिरावट कई सारे सारे कारणों से से चिंता पैदा करती है। बाईस परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन हमने देखा है, कॉन्ट्रैक्शन मान यानी कि Export सिकुड़ गया है। और अप्रैल जून के दौरान जो आंकड़ा मिल रहा है, उसे जो हमें दिख रहा है उस हिसाब से करीब भारत का Export एक सौ दो दशमलव सिक्स आठ बिलियन Dollar रहा है। और ये स्थिति दो वजह से आ रही है। एक तो ये कि यूरोप और अमेरिका के बाजारों में महंगाई के कारण मांग बुरी तरह टूटी है और इन देशों में में भारत के निर्यात में तेज गिरावट आई है, जिसका असर हमें Export पर दिखाई दे रहा है। और ये और ज़्यादा चिंताजनक बात है कि भारतीय करेंसी का अवमूल्यन इस दौरान हुआ था, यानी रुपए की आ, की कमजोरी का फ़ायदा एक्सपोर्ट्स को मिलना चाहिए था, वो भी नहीं मिला। इस साल भारतीय रुपया टूटा था और टूटने के बाद भी भारत के निर्यात प्रतिस्पर्धात्मक नहीं हो सके हैं और इसका और इसका असर हमें भारत में विदेशी मुद्रा की आवक पर भी पड़ता दिखाई दे रहा है।
सर, क्या इसी गिरावट को रोकने के लिए नए एफटीएस का प्रयास हो रहा है?
अब कोशिश फिर से शुरू हुई एफटीएस को लेकर नए सिरे से।
हमने दो एफ टी एस पिछले दो साल में ऑस्ट्रेलिया और यूएई के साथ देखे थे। अब कॉमर्स मिनिस्ट्री इस बात की तैयारी में है कि कुछ नए एफ टी एस किए जाएं। यूके को लेकर हमें ब्रिटेन के साथ एफ टी ए अभी उलझन में है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रावधान यूके के साथ एफ टी ए में जाने वाले हैं जिन पर भारत सहमत नहीं हो सकता है। ईयू के साथ एक बड़ी व्यापार डील की बात चल रही, काफ़ी पेचीदा है। ईयू एक बड़ा समूह है, उसके साथ व्यापार डील करने में भारत को लंबा समय भी लग सकता है। लेकिन अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स को लेकर कॉमर्स मिनिस्ट्री में एक सक्रियता दिखती है, क्योंकि निर्यात के लिए अब ये यही रास्ता बचा है कि आप दो देशों के, के बीच में एक व्यापार समझौते किए जाएं और उनके जरिए निर्यात बढ़ाया जाए। तो ऐसा माना जा रहा है कि कनाडा, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका के देशों के साथ अब अगले एफटीए पर चर्चा शुरू हो सकती है। ये एफटीए के नेगोशिएशंस भारत के लिए यूके और ईयू की तुलना में आसान हो सकते हैं, कनाडा की तुलना में आसान हो सकते हैं। तो अगर भारत अफ्रीकी देशों से, लैटिन अमेरिकन देशों से, खासतौर से जो लैटिन अमेरिका का एक ट्रेड ब्लॉक है जिसका नाम है मर्कोसुर, इनसे अगर कोई डील कर सकता है तो भारतीय निर्यात के लिए बाजार बनता दिखाई देगा। इसके अलावा निर्यात बढ़ाने के लिए कुछ खास बाजारों की पहचान की गई है, कुछ खास उत्पादों की पहचान की गई जहां भारत की भारत सरकार रोड शो करने जा रही है।
विदेश व्यापार के मोर्चे पर एक और बड़ी खबर, रुपए में विदेश व्यापार को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार की तरफ से एक बार फिर से प्रयास शुरू किए गए। पिछले हफ्ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यूएई यात्रा के दौरान दोनों देशों में स्थानीय करेंसी के जरिए विदेश व्यापार को सेटल करने की डील हुई है। यूएई भारत का बड़ा व्यापार साझेदार है और उसके साथ मुक्त का व्यापार समझौता भी है। ऐसे में दोनों देश अगर एक दूसरे की करेंसी में व्यापार लेन देन करते हैं तो उससे दो काम होने की संभावना है। पहला ये कि डॉलर पर निर्भरता कम होगी और दूसरा ये कि रुपए को अंतर्राष्ट्रीय करेंसी के तौर पर स्थापित करने की जो पूरी कोशिश है उसको कुछ बल मिलेगा। सर, इस समझौते का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है?
इस समझौते में हमें देखना होगा कि भारतीय अंतर रुपए के अंतर्राष्ट्रीयकरण को लेकर तमाम कोशिशें पिछले एक साल में हुई, पर उनके बहुत ज़्यादा नतीजे नहीं आए। जो भारत का सबसे पुराना रूपी ट्रेड पार्टनर था Russia, वो इस ट्रेड डील से बाहर निकल गया तेल के लिए और भारत को युआन और दिरहम में भुगतान करना पड़ा। बाकी दुनिया के बाकी देशों के साथ भी कोई बहुत बड़ा रूपी ट्रेड नहीं हो पा रहा, जिसकी की कई सारी तकनीकी वजह हैं जिसको हमने विस्तार से Economicom में चर्चा की थी। रिजर्व बैंक ने भी हाल में अपनी ताज़ी रिपोर्ट भी दी है। उस रिपोर्ट में भी कहा है कि भारतीय रुपये को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने के जितने प्रयास हुए हैं वो सफल नहीं हो सकते जबकि एक तक एक बड़ा ढांचा न बनाया जाए। इसलिए यूएई के साथ इस आ, ये जो भारत की की संधि हो रही ये थोड़ा दिलचस्प दिखाई दे रही, क्योंकि यूएई दूसरा ऐसा देश है जिसके साथ भारत रूपी में ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है रूस के बाद, और यूएई से भारत तेल खरीदता है, भारत को तेल का निर्यातक है। भारत और यूएई के बीच जो आ, जो कारोबार है, द्विपक्षीय कारोबार, वो दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान करीब चौरासी दशमलव पाँच बिलियन डॉलर था। अब यहाँ ये देखना होगा कि आ, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब अमीरात से जो आने वाला तेल है, क्या उसका भुगतान भारत रुपए में कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, क्योंकि बाकी जो ट्रेड है उसके भुगतान से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि क्या एक बड़ी ऑयल इकोनॉमी रुपए में भुगतान लेने के लिए तैयार होगी। हालांकि अभी ऐसा स्पष्ट नहीं है।
संकेत इससे मिल रहे हैं कि शायद भारत की कंपनियां, कुछ कंपनियां यूएई के अबू धाबी की नेशनल ऑयल कंपनी के साथ बात कर रही हैं जिसमें वो रुपए में भुगतान ले सके, क्योंकि अगर ये भुगतान शुरू होता है और ये बड़े जितना तेल यूएई से आयात होता है उसका एक ठीक ठाक हिस्सा रुपए के भुगतान के तौर पर इस्तेमाल होने लगता है, तो रुपए की अंतर्राष्ट्रीयकरण की सफलता मानी जाएगी।
मानी जाएगी।
नहीं तो हम तो भारत सरकार रुपए को स्थापित करने के लिए जो कोशिशें कर रही है उसमें रिजर्व बैंक ने जो सबसे बड़ी ज़रूरत बताई है वो ये बताई है कि पहले भारत को दुनिया के देशों के साथ बात करके चीन की तर्ज पर रूपी के रिजर्व्स क्रिएट करने होंगे, एक, और दूसरा ये कि भारत को अपनी निर्यात की ताकत बढ़ानी होगी ताकि जिस रुपए को वो आयात के जरिए किसी देश से कुछ आयात करके दे रहा है उसके बदले भारत के पास उस रुपए रुपए को लेकर कुछ बेचने के लिए भी होना चाहिए।
म्यूचुअल फंड कंपनियों ने हाल ही में म्यूचुअल फंड एसेट्स का स्ट्रेस टेस्ट किया। इसमें पता चला कि डेट म्यूचुअल फंड योजनाओं की करीब एक लाख आठ हज़ार लाख करोड़ रुपए के एसेट जो हैं वो स्ट्रेस में हैं। म्यूचुअल फंड की करीब 11 लाख करोड़ रुपए की एसेट पर ये स्ट्रेस टेस्ट हुआ है। ये स्ट्रेस टेस्ट जो बेसिकली हुआ है वो डेट म्यूचुअल फंड की जो स्कीमें हैं उनका हुआ है। कुल 11 लाख करोड़ की एसेट है, उनमें से 1 लाख करोड़ ऐसा है जिसमें ये माना गया स्ट्रेस है। स्ट्रेस को आप ऐसे समझ सकते हैं आसानी से कि चिंता है। अगर आपने इनमें निवेश कर रखा है तो ये फंड मैनेजर्स जो हैं ये मान रहे हैं कि हाँ कुछ चिंता की बात है। कौन से फंड हैं, क्या चिंता है?
चौदह म्यूचुअल फंड है जिन पर सेबी का एक नियम है जिनके आधार पर म्यूचुअल फंड कंपनियों को के जो एसेट्स हैं जिनमें आगे चलकर उनके लिए प्रॉब्लम आ सकती है, जिन निवेश में समस्या आ सकती है, उसकी जांच की जाती है। ऐसे चौदह चौदह म्यूचुअल फंड हैं डेट में, और खासतौर से जो ओपन एंडेड कैटेगरी के फंड हैं उनके ऊपर, उनके यूएम में जैसा शुभम ने आपको बताया कि एक दशमलव आठ लाख करोड़ रुपए की की जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो रिस्क में दिखती है। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि सरकार ने ओपन एंडेड स्कीम्स पर जो टैक्स का नियम बदला था, डेट फंड्स पर स्कीम का नियम बदला था, उसका असर इन इन म्यूचुअल फंड्स की स्कीमों के भविष्य पर दिखाई दे रहा है। यह माना जा रहा है, ये मार्च में स्ट्रेस टेस्ट हुआ था, रिजर्व बैंक India ने आ, ने जो दो सौ पचानवे डेट स्कीम्स थी, आ, थी आ, उसमें से 24 स्कीम्स को, को में निवेश करने वाले जो ओपन एंडेड डेट फंड थे उन्हें इसमें शामिल किया था, था जिन पर जिनमें इसमें निवेश किया जाता है। अब सरकार ने चूंकि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेंस खत्म कर दिया है डेट म्यूचुअल फंड्स के ऊपर, जहां पर ये स्कीमें करीब करीब पैंतीस परसेंट के आसपास अपना इन्वेस्टमेंट कर, करती थी, इसलिए इन्हें अब आने वाले समय में इन स्कीमों पर दबाव है क्योंकि इनके रिटर्न्स गिरेंगे और इनमें निवेश भी घटेगा।
Bitcoin की दुनिया में इन दिनों बड़ी हलचल है। वजह है कि दुनिया की बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी ब्लैक रॉक ने अपनी अपना एक आवेदन दिया है। आवेदन कहाँ दिया है? अमेरिका के सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन को। जैसे भारत में सेबी है, ऐसी अमेरिका में सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन है। वहां पर यह एप्लीकेशन दी गई है ईटीएफ को स्थापित करने के लिए, जिसका अंडरलाइंग एसेट bitcoin होगा। यानी कि bitcoin स्पॉट ईटीएफ लेकर आना चाहता है ब्लैक रॉक। इसके लिए उसने एप्लीकेशन दी है एसईसी के। सर, एसईसी इस एप्लीकेशन को मंजूर करेगा क्या?
अभी एसईसी ने इस एप्लीकेशन पर यह कहा है कि पर्याप्त प्रस्ताव नहीं कि, लेकिन अकेला ब्लैक रॉक ही नहीं है शुभम, फिडेलिटी ने भी इसी तरीके की एप्लीकेशन दी है अमेरिका के एसईसी को कि वो एक bitcoin बेस्ड ईटीएफ क्रिएट करना चाहता है। बाजार में काफ़ी गहमा गहमी, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में काफ़ी गहमा गहमी है कि से सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन फिलहाल अभी इसे रोकने की कोशिश करेगा, लेकिन जिस तरह से आ, से क्रिप्टो करेंसीज में में निवेश बढ़ा, जो चर्न होना था वो चर्न हो चुका है और अब लोग क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन को को bitcoin के ईटीएफ को अलाउ करना पड़ सकता है और इसीलिए अब जो दुनिया के बड़े सीरियस इन्वेस्टर हैं, फिडेलिटी, ब्लैक रॉक जैसे इन्वेस्टर हैं, ये भी इसमें रुचि दिखाने लगे हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है, कब तक होता है पता नहीं, पर बाजार में अगर ऐसा होता है तो दुनिया के में जो एसेट का एलोकेशंस है उनमें काफ़ी फेरबदल होगा, क्योंकि तब ईटीएफ आने के बाद अन्य बाजारों में भी इस तरीके की कोशिशें शुरू होंगी और शायद लोग बैंक्स और फिर म्यूचुअल फंड्स इसमें निवेश करना शुरू करेंगे, क्योंकि फिर ईटीएफ स्टॉक एक्सचेंजेस में ट्रेड होंगे और इनमें लिक्विडिटी बढ़ेगी।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबरों की तरफ। पहली खबर रूस की मुसीबत वाली। दुनिया भर में अनाज फिर से महंगा हो सकता है, ऐसी आशंका बढ़ गई है। पूरी दुनिया को बड़ी मात्रा में गेहूं की सप्लाई करने वाला देश रूस ukraine युद्ध की वजह से black sea grain deal से लगभग बाहर होने जा रहा है। इस डील पर आज रूस को अंतिम फैसला लेना है। अभी तक कोई रिस्पांस नहीं मिला है, जब तक हम ये कार्यक्रम रिकॉर्ड कर रहे हैं। आशंका है कि रूस इस डील से बाहर हो सकता है। सर, कौन सी डील है जो इतनी इंपॉर्टेंट है जिससे रूस बाहर हो रहा है?
ये डील पिछले साल हुई थी जब फरवरी में दो हज़ार बाईस में रूस ने ukraine पर हमला किया था और उसके बाद ukraine के सारे बंदरगाह उस हमले और, और रूस के युद्ध की जद में आ गए थे और पूरी दुनिया के बाज़ारों में अनाज की कीमतों में तेज़ बढ़ोतरी हुई थी। खासतौर पर रूस और ukraine के अनाज पर अफ्रीका की निर्भरता काफ़ी ज़्यादा है, अफ्रीकन देशों की और मध्य पूर्व के देशों की निर्भरता काफ़ी ज़्यादा है और इसलिए फिर टर्की की सहमति से एक अंतर्राष्ट्रीय डील हुई थी, जिसमें जो पीस डील थी, जिसमें यूनाइटेड नेशंस भी शामिल था, जिसमें रूस को इस बात के लिए तैयार किया गया था कि वो ukraine के जो ब्लैक सी के के कुछ बंदरगाह हैं, उसमें खासतौर से जो ओडेसा का बंदरगाह है उसे हमले के दायरे से बाहर रखेगा और वहाँ से गेहूँ की और कॉर्न की की आपूर्ति दुनिया के देशों में हो सकेगी, क्योंकि रूस और ukraine का गेहूं न मिलने से दुनिया में भुखमरी फैलने का खतरा था। पिछले एक साल में रूस ने कई बार इसमें कोशिशें की निकलने की, लेकिन फिलहाल ये डील एक साल तक जारी रही। 33 मिलियन टन के आसपास कॉर्न, वीट और बाकी अनाज इससे अभी तक निर्यात किया गया। लेकिन अब रूस में आ, में पुतिन दोबारा अपनी ताकत जुटाने की कोशिश कर रहे हैं। प्रिगोजिन की बगावत थाम ली गई है, प्रिगोजिन से मुलाकात हो गई है और अब ये माना जा रहा है कि रूस इस grain deal में शामिल नहीं होगा।
ओडेसा के बंदरगाह से आखिरी जहाज अनाज लेकर निकलने वाला है और इसके बाद रूस ने अपनी तरफ से स्पष्ट कर दिया है, संकेत दिए हैं कि वो इस डील को बढ़ाने के लिए आगे राजी नहीं होगा। इसकी वजह यह है कि रूस का कहना है कि उसके उसके ऊपर जो सैंक्शंस या प्रतिबंध लगाए गए उनमें पहले ढील दी जानी चाहिए और इसलिए दुनिया के अनाज बाजारों में काफ़ी हलचल है, क्योंकि अगर ये अनाज की आपूर्ति रूस ukraine से बंद होती है तो दुनिया में अनाज की महंगाई तेज़ी से बढ़ेगी। महंगाई थामने की कोशिशें थोड़ी बहुत कामयाब होती दिख रही हैं दुनिया के कुछ बाजारों में, उनमें वापस उन्हें उन्हें धक्का लग सकता है।
तो समस्या क्या है, अब बाहर आ क्यों रहा है? अगर साल भर से नहीं आया, युद्ध तो चल ही रहा था, तो अब क्यों रूस बाहर आ रहा है?
रूस को ये लग रहा है कि इस डील के बदले उसे कुछ नहीं मिला। उसने दुनिया को अनाज आपूर्ति की, लेकिन उसके ऊपर प्रतिबंध बढ़ते चले जा रहे हैं, उसके लिए उसके ऊपर दुनिया के देशों का दबाव बढ़ रहा है। तो अब रूस इस डी, डील को सामने रख के बार्गेन करना चाहता है कि अगर दुनिया को अनाज चाहिए तो उसके उसे प्रतिबंधों से रियायत देनी होगी। एक चीज़। दूसरी चीज़ है कि हाल के तमाम घटनाक्रम के बाद पुतिन ने अपनी नई ताकत जुटा ली और वो ukraine पर अब नए सिरे से बड़े हमले की तैयारी कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में भी उनको ये, उनको ये लग रहा है कि अगर वो आ, आ, इस grain deal का इस्तेमाल करेंगे तो शायद उन्हें कुछ प्रतिबंधों में रियायत मिल जाएगी।
इसका असर क्या होगा सर?
कीमतें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। दुनिया में हम करीब करीब ये जो grain deal थी, ये माना जा रहा था कि इस, इसकी मदद से दुनिया में में फूड के प्राइस प्राइसेस को करीब 20 परसेंट कम करने में मदद मिली थी, खासतौर से जो बड़ा हिस्सा था अफ्रीका का और मध्य पूर्व का। लेकिन अब अगर ये डील किसी तरह से सहमत नहीं होती, क्योंकि इस बात की संभावना दिखाई दे रही कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के कुछ प्रतिनिधि आने वाले दिनों में रूस और ukraine से बात करेंगे इस मामले में, लेकिन अगर ये सहमति होती नहीं दिखाई देती तो फिर अनाज की महंगाई वापस लौटेगी।
आगे बढ़ते हैं अब दूसरी बड़ी खबर की तरफ, जो है क्रेडिट कार्ड के बाजार से जुड़ी। क्रेडिट कार्ड के भुगतान में डिफॉल्ट के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। आरबीआई के आंकड़ों से यह पता चला कि 2023 में क्रेडिट कार्ड के भुगतान में डिफॉल्ट 30 परसेंट से ज़्यादा बढ़ गए। इस दौरान 4000 करोड़ रुपए से ज़्यादा के डिफॉल्ट हुए, जबकि 2022 में 3122 करोड़ रुपए का डिफॉल्ट हुआ था। दूसरी तरफ वित्त वर्ष 2023 में क्रेडिट कार्ड के जरिए खरीदारी इकतीस फीसद से ज़्यादा बढ़कर एक लाख चौरानवे, एक दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए हो गई है। वित्त वर्ष 2022 में ये करीब डेढ़ लाख करोड़ के एक दशमलव चार आठ लाख करोड़ रुपए के करीब थी। तो एक तरफ क्रेडिट कार्ड के नंबर्स बढ़ रहे हैं, खर्चा बढ़ रहा है, दूसरी तरफ डिफॉल्ट बढ़ रहे हैं। तो सर, क्रेडिट कार्ड के बाजार में का बढ़ना चिंता की बात है या खुशी की बात है?
दोनों तरफ से चिंता और खुशी, दोनों परिस्थितियां। और इस ये बेहद क्रेडिट कार्ड की पूरी अर्थव्यवस्था भारतीय संदर्भ में काफ़ी उलझन और भरी और पेचीदा हो गई। अगर आप बड़े आंकड़ों को देखें तो आपको लगेगा कि भारत में लोग क्रेडिट कार्ड से बड़ी खरीदारी कर रहे हैं। एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए के आसपास की खरीदारी हुई। शुभम, जनवरी से लेकर अभी तक पाँच मिलियन नहीं पचास लाख नए लोगों ने क्रेडिट कार्ड लिए हैं, खरीदे हैं। इनमें से केवल 20 लाख तो पहले ही दो महीनों में महीने में खरीद लिए गए। इतनी तेज़ी से क्रेडिट कार्ड अडॉप्ट करने वाले लेने वालों की संख्या बढ़ रही है। अगर आप बड़ा नंबर देखें तो आठ आठ दशमलव पाँच करोड़ के आसपास, आठ दशमलव सात करोड़ के लोगों के आसपास क्रेडिट कार्ड हैं। हालांकि ये एक्टिव क्रेडिट कार्ड है, हालांकि इसमें एक व्यक्ति के पास चार या पाँच पाँच क्रेडिट कार्ड भी हो सकते हैं। पिछले दिनों में बैंकों ने तमाम लोगों को को क्रेडिट कार्ड दिए हैं। कई लोग अपनी ज़रूरत से ज़्यादा या चार चार पाँच पाँच क्रेडिट कार्ड लिए हुए हैं, लेकिन इससे जो खरीदारी है वो भी बढ़ रही है और बड़ा संख्या, बड़ी संख्या है, नंबर है खरीदारी का, एक लाख करोड़ रुपए से ऊपर की आ, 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 एक दशमलव चार लाख से, से करोड़ रुपए से ऊपर की खरीदारी एक महीने में क्रेडिट कार्ड के जरिए हो रही है, यानी उधार पर खरीदारी हो रही है। बाजार के बाजार में में आ, डिमांड की दृष्टि से इसके का एक योगदान देखा जा सकता है, पर इसका खतरा दूसरा है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड की इकॉनमी या क्रेडिट कार्ड की अर्थव्यवस्था एक किस्म का डेट ट्रैप भी बना रही है, जो हमें दूसरी खबर में, जो डिफ़ॉल्ट की खबर में हमें दिखाई दे रहा है। और यही सबसे बड़ी उलझन है जिसको लेकर रिजर्व बैंक और बैंक परेशान है।
तो सर, ये डिफ़ॉल्ट क्रेडिट कार्ड के बढ़ने क्यों लगे?
डिफ़ॉल्ट अचानक इसलिए बढ़े क्योंकि बहुत सारे लोगों ने तनख्वाहें कम होने के बाद, नौकरियां घटना, नौकरियां खत्म होने के बाद, नए वेतन न बढ़ने के कारण लोगों ने अपनी खरीदारी और भारत का जो उभरता कंज्यूमरिज्म है उसमें क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल तेज़ी से बढ़ा और लोगों ने कई सारे क्रेडिट कार्ड रखे, इसीलिए इतने लंबे ज़्यादा क्रेडिट कार्ड हैं। और धीमे धीमे कई सारे लोग मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स का इस्तेमाल करने लगे हैं, जिसके जरिए एक के जरिए वो दूसरे दूसरे का को फिनांस कर रहे हैं। और इसलिए हमें तेईस परसेंट ईयर ऑन ईयर कम से कम तीस परसेंट की बढ़ोतरी हमें क्रेडिट कार्ड डिफॉल्ट्स में दिखाई दे रही है। बड़ी संख्या है, करीब तीन दिसंबर का आंकड़ा यह था कि क्रेडिट कार्ड के एनपीए करीब तीन तीन लाख आठ हज़ार सत्ता सौ सत्तासी करोड़ रुपए थे। और ये जो डिफ़ॉल्ट दिख रहे हैं, ये डिफ़ॉल्ट ये ये ऐसा महसूस हो रहा है कि जिन लोगों ने क्रेडिट कार्ड ले रखे थे या उनका इस्तेमाल कर रखा था, उनके पास इतनी इतना वेतन या इतनी इतनी इनकम नहीं थी कि वो इनका कर्ज चुका सकें और क्रेडिट का कर्ज का, का कर्ज काफ़ी महंगा पड़ता है।
चुका पाते हैं। तो आरबीआई की परेशानी यही है।
आरबीआई की सबसे बड़ी परेशानी है, हम अनसिक्योर्ड लोन को लेकर रिजर्व बैंक लगातार बैंकों को आगाह कर रहा है। और आश्चर्य की बात यह है कि अनसिक्योर्ड लोन में क्रेडिट कार्ड एनपीएस चौंतीस परसेंट बढ़े हैं। अब आप पूरी तस्वीर देखिए, बैंक एक तरफ क्रेडिट कार्ड पुश कर रहे हैं, कम बचत कम इनकम वाले लोग जिनके पास पैसा कम है वो क्रेडिट कार्ड के जरिए अपनी अपने शौक पूरे कर रहे हैं या अपनी खरीदारी कर रहे हैं। उसके बाद वो बिल नहीं चुका पाते हैं तो डिफ़ॉल्ट होते हैं, डिफ़ॉल्ट होने के बाद फिर वो एनपीएस में क्रिएट होते हैं। और इसलिए आरबीआई लगातार बैंकों से अनसिक्योर्ड लोन कम करने की कोशिश कर रहा है। भारत में अनसिक्योर्ड लोन का सबसे बड़ा पोर्टफोलियो दो ही है हिस्सों में है, पर्सनल लोन्स और क्रेडिट कार्ड्स में। चौंतीस परसेंट के आसपास की ग्रोथ हमने मार्च 2023 में ख़त्म हुआ जो साल है उसमें हमने आउटस्टैंडिंग बैलेंस क्रेडिट कार्ड्स में चौंतीस परसेंट की की बढ़ोतरी देखी है। ये बढ़ोतरी ये बता रही है कि क्रेडिट कार्ड सफल होने के बजाय कहीं ना कहीं लोग एक किस्म की चुनौती बन रहे हैं, बैंक और लोगों के लिए एक किस्म का ट्रैप बन रहे हैं।
तो सर Money9 के जो दर्शक हैं या जो Money Central के दर्शक हैं वो क्या करें, क्रेडिट कार्ड को लेकर रणनीति क्या अपनाएं? क्योंकि उनको तो वो एयरपोर्ट पर जाते हैं तो लोग घेर लेते हैं, फ़ोन पे बार बार कॉल आते हैं कि आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल ईएमआई में तोड़वा लीजिए, नया क्रेडिट कार्ड ले लीजिए, पहले से है तो अपग्रेड करा लीजिए। तो ऐसे में उनकी स्ट्रेटजी क्या हो?
ये तक स्थिति है कि आपको एक ही बैंक अपने तीन क्रेडिट कार्ड देना चाहता है अलग अलग। आपके पास एक कैटेगरी का क्रेडिट कार्ड है तो आप दूसरी कैटेगरी का क्रेडिट कार्ड भी ले लीजिए, इस तरीके की कोशिश बैंक करते हैं। और इसमें कुछ ही लोग हैं, जैसे आपको आठ करोड़ क्रेडिट कार्ड जो दिख रहे हैं उनमें भी क्रेडिट कार्ड के लायक वेतन रखने वाले लोगों की संख्या बहुत कम है। तो इसका मतलब यह है कि एक एक व्यक्ति के पास मल्टीपल क्रेडिट कार्ड है। यहाँ दो चीज़ें और दिखती हैं, चूंकि क्रेडिट कार्ड के कारण सिविल स्कोर बेटर होता है तो बहुत सारे लोग क्रेडिट कार्ड इसलिए भी लेते हैं कि उनका सिविल स्कोर बेटर हो जाए, इसलिए वो एक्टिव क्रेडिट कार्ड के दायरे में आ जाते हैं। पर क्रेडिट कार्ड भारतीय अर्थव्यवस्था में में खासतौर पर जो निम्न और मध्यम वर्ग के लोग हैं या जो मध्यम वर्ग के लोग हैं उनके लिए उन्हें बहुत इंटेलिजेंटली इस्तेमाल करने की चीज़ है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आपको ज़रूरत नहीं है उधार में खरीदने की, क्रेडिट लेने की, तो आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल ना ही करें, वो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अपनी अपने अपने खर्चों को प्रॉपरली मैनेज करें और क्रेडिट उधार ना लें।
नहीं करें
दूसरी चीज़ है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल इसलिए करते हैं कि आपका सिविल स्कोर बेटर हो जाए तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके आपका मंथली बजट कैसे मैनेज होता है, जिससे कि आप उस जो आपको फ्री क्रेडिट की सीमा है उस सीमा को पार ना करें, क्योंकि उसके तत्काल बाद बेहद बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट उस पर लागू होता है। और तीसरी और सबसे बड़ी चीज़, ये तो भूल कर भी ना करें, क्रेडिट कार्ड पर खरीद कर उसकी किश्त तो ना ही बंधवाएं, उस पर लोन तो कभी मत लें, क्योंकि क्रेडिट कार्ड कंपनी आपको तत्काल इस बात के लिए ऑफर करती है कि आपने पचास हज़ार रुपये की खरीद कर ली, अब आप इसको ईएमआई में कन्वर्ट करा लें। तो ये भारत के भारत में तमाम लोग क्रेडिट कार्ड के इस ट्रैप में फंस रहे हैं। रिजर्व बैंक की रिपोर्ट में लगातार देखता देखता रहता हूँ, रिजर्व बैंक की तरफ से, से बार बार कहा जा रहा है कि क्रेडिट कार्ड के डिफ़ॉल्ट आने वाले समय में बैंकों की सबसे बड़ी चुनौती होंगे, और डिफ़ॉल्ट अगर हुआ तो, तो उसका असर फिर आम लोगों पर भी सीधा पड़ेगा।
पड़ेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं झटपट खबरें। दुनिया भर में कर्ज महंगा होने के बाद भी भारतीय कंपनियां कर्ज उठा रही हैं। ताजा खबर है नवीन जिंदल के जिंदल स्टील एंड पावर से। ग्रुप तीन अरब डॉलर का कर्ज उठाने की कोशिश कर रहा है, पूंजी जुटा सकता है और इस पूंजी का इस्तेमाल ग्रुप की कंपनियों में प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने को कर सकते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने अदानी ग्रुप की कंपनी अदानी रियल्टी को मुंबई में धारावी के रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट को शुरू करने की अनुमति दे दी है। करीब आठ महीने पहले इस प्रोजेक्ट के लिए अदानी रियल्टी ने सबसे ज़्यादा बोली लगाई थी। अदानी रियल्टी को ये प्रोजेक्ट सात वर्ष में पूरा करना है। ट्विटर को खरीदने के बाद एलन मस्क मुश्किल में फंस गए हैं। विज्ञापनों से आमदनी आधी रह गई है। ट्विटर के सामने नकदी का संकट खड़ा हो गया है। विज्ञापन राजस्व में करीब पचास फीसद की गिरावट आई है। इसके अलावा कर्ज के भारी बोझ की वजह से जो कैश फ्लो है वो नेगेटिव बना हुआ है। ट्विटर ने सभी नई परियोजनाओं को, भर्ती को रोक लगा दी है। मस्क का कहना है कि पहला लक्ष्य ये है कि कैश को, इनफ्लो को पॉजिटिव किया जाए। चीन की अर्थव्यवस्था में फिलहाल सुधार नहीं दिख रहा है। दूसरी तिमाही में चीन की अर्थव्यवस्था में अनुमान से कम रिकवरी देखने को मिली है। वित्त वर्ष 2000, जो मौजूदा वित्त वर्ष है इसकी दूसरी तिमाही में जो जीडीपी ग्रोथ है वो छह दशमलव तीन फीसद देखने को मिली है।
ये इसका जो बड़ी वजह थी वो पिछले साल का बेस इफेक्ट था। पिछले दस साल इसी तिमाही में जीरो दशमलव चार फीसद की ग्रोथ रही थी। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
झटपट खबरों में मेरे लिए सबसे ज़्यादा उत्सुकता जगाने वाली खबर G S G S P L से आ रही है, जिंदल स्टील से आ रही है। यह सब पहली बार शुभम दिख रहा है कि एक प्रमोटर बाजार से कर्ज लेकर कंपनी में इक्विटी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, और वो भी एक ऐसी कंपनी जिसमें जिंदल परिवार की हिस्सेदारी 61.2 परसेंट है, यानी बहुत बड़ी हिस्सेदारी है, है कंपनी में। इसके बाद एफ I की हिस्सेदारी, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की हिस्सेदारी करीब चौदह परसेंट है और एफ I की हिस्सेदारी करीब तेरह साढ़े तेरह परसेंट के आसपास है। पब्लिक की हिस्सेदारी केवल दस परसेंट है। यह ऐसा पहली बार हो रहा है जब कोई प्रमोटर, हालांकि अभी इस पर ये खबर चर्चा में है, स्पष्ट रूप से सामने नहीं आई, लेकिन ये पहली बार ऐसा लग रहा है कि कोई आ, हो रहा है जब कोई प्रमोटर कर्ज लेकर अपनी कंपनी में ही अब मैं अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, नहीं बाजार से से शेयर करने की कोशिश कर रहा है। अगर ऐसा होता है तो ये अपने तरीके का पहला वाकया हमें दिखाई देगा। हालांकि इसका असर हमें, इस खबर का असर आज हमें स्टॉक मार्केट पे दिखाई दिया, जिंदल स्टील के शेयर में हमें तेज़ी दिखाई दी।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबर पर। अब चौंक गए होंगे कि भाई झटपट हो गया, उस पर अंशुमान जी की टिप्पणी हो गई, अब तो बात खत्म की ओर होती, तो ये सबसे बड़ी खबर क्या है? तो दो सबसे बड़ी खबरें दी आपको मैंने आज, तीसरी खबर देंगे अंशुमान जी। सर, क्या है दिन की सबसे बड़ी खबर?
सबसे बड़ी खबर है कि Money9 का सुपर ऐप आ गया है। अगर आपके मोबाइल में, में पुराना OTT ऐप है तो आप उस सुपर ऐप को अपडेट करें। यदि आपके मोबाइल का पुराना वर्जन है तो आपको प्ले स्टोर में जाकर उसे री इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये अपने तरीके का पहला सुपर ऐप है जिसमें आपको एक बिल्कुल दूसरे तरीके का, बिल्कुल अलग तरीके का एक्सपीरियंस मिलेगा। हम और ज़्यादा चीज़ें नहीं बताएंगे। जब आप सुपर ऐप डाउनलोड करें और उसके बाद हमें बताएं कि आपने उसमें क्या महसूस किया है। सुपर ऐप में लॉगिन करने के लिए आपको कुछ जानकारियाँ भी देनी पड़ेंगी। अगर वो आप जानकारियाँ नहीं देना चाहते हैं तो भी आप उसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन उसके जानकारियाँ देंगे तो हम हमें आपकी रुचि के आधार पर बेहतर सूचनाएं देने में और आप सवाल पूछने की, की सुविधाएं देने में मदद मिलेगी। Money9 का सुपर ऐप एंड्रॉयड पर अवेलेबल है, आईफोन पर अगले हफ्ते तक उपलब्ध होगा। जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन है उसे तत्काल सुपर ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। Money9 के गूगल के प्ले स्टोर पर जाकर इसे इसको री को री इंस्टॉल कर सकते हैं। हमें बताएं कि आपको हमारा ऐप कैसा लगा। कई सारे एक्सक्लूसिव प्रोग्राम, कई सारी चीज़ें जो अब आपको यूट्यूब के चैनल पर मिलती थी वो आप थोड़े समय बाद केवल इस सुपर ऐप पर मिलेंगी।
तो बिल्कुल, अगर आप पर पहले से ऐप है तो उसको अपडेट कीजिए, नहीं है तो इंस्टॉल कीजिए, री इंस्टॉल कीजिए और सुपर ऐप आपको कैसा लगा बताइए। सुपर ऐप में क्या कुछ खास है ये अब से आपको Money9 के यूट्यूब चैनल पर, ऐप पर, फील्ड्स पर, इंस्टा पर, ट्विटर पर पता चलता रहेगा ये ऐप किस तरह खास है। ये नई दुनिया है पैसे की जो आपको बताएगी, समझाएगी, बेहतर निर्णय लेने में समृद्ध करेगी आपकी समझ को। फिलहाल दीजिए इजाज़त, बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।